दिवाली पर सभी लोग तरह तरह के नमकीन तो घर में बनाते ही हैं या फिर बाज़ार से लेके आते हैं। क्यों ना घर में ही इतना बढ़िया नमकीन बनाया जाए। ये नमकीन मैंने घर पे ही बना के तैयार किया था, बहुत ही स्वादिष्ट बना था और बहुत टाइम नहीं लगता इसको बनाने में। ज़्यादा ऐसा लगता है कि हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और घर की बेसिक चीज़ों से ही बन के तैयार हो जाता है। तो एक बार आप मेरे तरीके से बनाइए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel Mrs Varun kitchen. Namkeen बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन लेंगे। बेसन को हमने घर में ही पीस के रखा हुआ था और देखिए अब हम चार कप बेसन लेंगे। तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा इस नमकीन को बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ चार कप बेसन का ही नमकीन बना के तैयार करूँगी। इसमें क्योंकि मैंने कई सारे तरीके से बनाने हैं हमें नमकीन, इसलिए मैंने काफ़ी सारा बेसन ले लिया है। आप चाहो तो कम भी ले सकते हैं और ये घर का ही पिसा हुआ बेसन है। और अब हम इसके अंदर हल्दी ऐड करेंगे कर, और अब हम इसके अंदर हल्दी ऐड करेंगे कलर के लिए और स्वाद के लिए। अब हम नमक ऐड करेंगे इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और देखिए अब हम इसमें अजवाइन ऐड करेंगे वन टीस्पून और इसको अच्छे से क्रश करके डालेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और हम इसमें फ्लेवर और टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें हींग ऐड करेंगे। हींग क्या पाचक भी होती है तो इसलिए हमने हींग भी ऐड कर दिया। और साथ में अब इसके अंदर हम टू टेबल स्पून भर के ऑयल ऐड करेंगे। बस टू टेबल स्पून ही ऑयल हमें ऐड करना है और कोई फ्लेवर वाला ऑयल ऐड नहीं करना, रिफाइंड ही ऐड करना है या फिर पीनट ऑयल ऐड करेंगे। और इसी ऑयल को मतलब इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका बैटर बना लेंगे। मतलब हमें आटे को गूंदना नहीं है, बैटर ही बनाना है, बहुत थिक बनाना है। जैसे हम पकौड़े के लिए बनाते हैं बिल्कुल रनी होता है, वो भी नहीं चाहिए हमें, बिल्कुल थिक चाहिए। आप देखिए मैं किस तरीके से इसका बैटर बना रही हूँ। तो देखिए बिल्कुल इस तरीके का, क्योंकि हम गूंदेंगे तो ये टाइट हो जाएगा, टाइट हो जाएगा तो उससे क्या नमकीन बहुत कड़क मतलब अजीब सा बनेगा, कड़कड़ा सा। अगर हमें बिल्कुल फुसफुसा मार्केट जैसा नमकीन चाहिए तो उसके लिए हमें बैटर ऐसा ही चाहिए। इससे क्या नमकीन बहुत ही अच्छा बनता है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसको बहुत अच्छे से फेंट लिया है और नमकीन बहुत अच्छा बनेगा। इसे बैटर बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हो चुका है। और अब हम आ, मिक्स नमकीन बनाने के लिए ये मशीन लेंगे। इस मशीन की हेल्प से आज हम सारे सेब बना के तैयार करेंगे। ये मार्केट में इजीली मिल जाती है मशीन, अगर आपके पास नहीं है तो, और या फिर आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। तो देखिए आज मैं इसमें बारीक वाली जाली से सबसे पहले नमकीन बना के तैयार करूँगी। इसको हमने अच्छे से ग्रीस कर लेंगे सबसे पहले, क्योंकि ग्रीस करने से क्या होगा कि बैटर जो हम डालेंगे इसके अंदर तो ईजिली निकलेगा। इसलिए हमें इसमें सारी चीज़ों को हम इसके देखो इसकी जो इसमें हम बैटर फिल करेंगे इसको भी हमें चारों ओर से अच्छे से ऑयल लगा के ग्रीस कर लेना है। तो देखिए इसको हमने बहुत अच्छे से ग्रीस कर लिया सभी चीज़ों को। और अब हम इसके अंदर बैटर को फिल करेंगे। तो देखिए सबसे पहले तो हम इसके जो हमने जाली लगाई है ना उसको हम इसमें फिक्स कर देंगे। देखिए जाली फिक्स कर दी है, बारीक वाली जाली लगाई है हमने इसमें।
और अब हम इसके अंदर बैटर को फिक्स करेंगे। बैटर डालने के लिए हम स्पून लेंगे, स्पून को भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब इसके अंदर हम बैटर को फिल करेंगे। बैटर फिल करने में कितना फिल करना है ये आपको जितना सेप बनाना हो उतना आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो मैंने इसको आधा फिल कर दूंगी अभी, क्योंकि हमें दो ही तीन घने हमें बारीक वाला सेप बनाना है। तो देखिए इसको हमने अच्छे से फिल कर दिया है। और देखिए साइड में हमने ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। तो ऑयल जब गर्म हो गया है तो हम इसके ऊपर कढ़ाई के ऊपर इस हाथ करते हुए बहुत ध्यान से कीजिएगा, क्योंकि इसमें से हीट निकलती है, भाप निकलती है, तो हाथ जलने का डर रहता है। तो कि इस तरीके से हम इसको घुमाते जाएंगे और नमकीन नीचे निकलता जाएगा। लास्ट में हम इसको उल्टा घुमा देंगे तो नमकीन अपने आप टूट जाता है। तो देखिए ये अच्छे से सिक रहा है ना, वन साइड से जब सिक जाएगा हम इसको टर्न कर देंगे। देखिए ये सिक चुका है वन साइड से। अब सेकेंड साइड से सेकने के लिए हम इसको टर्न कर देंगे। अलट पलट करते हुए हमें दोनों साइड से इस नमकीन को फ्राई कर लेना है। देखिए नमकीन सिक के तैयार हो चुका है। और अब ये देखिए सेब तो बन गया है, इसको हम निकाल देंगे जाली के ऊपर। जाली के ऊपर निकालने से क्या होता है, जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है ना वो निकल जाता है इसमें से। जब तक हम दूसरा भी हम एक और बार हम डाल देते हैं, मतलब जितना आपको नमकीन बनाना हो उतना आप डालते जाइए और बनाते जाइए। तो इसी तरीके से मैं इसको सारा नमकीन बना के तैयार कर लूँगी इसमें। देखिए एक बार और हमने बना लिया है और इसको अब हम टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल देंगे, जिससे कि सारा ऑयल निकल जाएगा इसमें से। तो टिश्यू पेपर पे ही सारी चीज़ों को हमें निकाल के रखना है। देखिए ये भी बन के तैयार हो चुका है और इसको भी हम प्लेट में निकाल देंगे। तो देखिए मैंने इसी तरीके से ये नमकीन बना लिया है, सेब वाला बारीक वाला। अब हम इसकी प्लेट चेंज करेंगे। तो अब हम मशीन में से सारा बैटर निकालेंगे। देखिए कितना सारा बैटर इसमें ऊपर आ जाता है ना। बारीक वाला जब हम बनाते हैं ना तो वो नीचे प्रेशर से जाता है तो ऊपर भी वापस आ जाता है उतना। तो देखिए इसको हम नाइफ़ की हेल्प से अच्छे से क्लीन कर लेंगे। मैं आपको पूरा डिटेल बता रही हूँ, इसलिए वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर हो जाएगा, लेकिन आपको हर चीज़ बारीकी से समझ में आएगा और पता चल जाएगा किस तरीके से आपको करना है। अब मैं इसकी देखिए दूसरी प्लेट चेंज करूँगी, क्योंकि अब हमने ये बारीक वाला सेप तो बना लिया। अगर आप चाहते हो तो इससे मोटा सेप बनाना चाहते हो आप, वो भी आप इसमें लगा दीजिए प्लेट को, वैसा बन जाएगा। लेकिन अब मैं ये पपड़ी बनाऊंगी तो उसके लिए हमने ये वाला लग, इसमें ये लगा दिया प्लेट। अब इसको भी अच्छे से फिक्स कर देंगे इसके अंदर और अब हम इसके अंदर बैटर फिल करेंगे। तो आपको जितनी ये पपड़ी बनानी हो उतना बैटर फिल कर देंगे। देखिए मैंने आधा फिल किया, अभी आपको लग रहा है ये बहुत सारा है, लेकिन नहीं है, बन के इससे दो तीन घने ही बन के, दो घने ही बन के तैयार होंगे। तो देखिए इसको हम इस तरीके से कढ़ाई के अंदर निकाल देंगे। देखिए कितनी इजीली निकल रहा है ना। अगर टाइट होगा ना तो हम हाथ चलाएंगे तो हाथ फिसलेगा और इजीली बन के नहीं निकलेंगी और बहुत अच्छे से सिकती हैं इस तरीके से। देखिए देखिए बहुत इसको लो फ्लेम मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसको सेकना है। जब इसमें कड़कपन आपको महसूस होने लग जाए तभी हम इसको निकाल देंगे और दोनों साइड से अलट पलट के ही सेकना है।
तो देखिए इसको भी हम टिश्यू पेपर के ऊपर निकालेंगे। पहले तो हम इसे साइड ऐसे ही रख देंगे, जितना ऑयल है वो जाली से नीचे निकल जाएगा, उसके बाद हम उसके ऊपर रख देंगे उसको। तो देखिए इस तरीके से मैंने ये भी बना के पपड़ी भी बना के तैयार कर लिया। अब हम फिर से हम इसके अंदर प्लेट चेंज करेंगे। तो इसके अंदर अब हम देखिए मोटे होल वाली प्लेट लगाएंगे, इससे काफ़ी मोटा मोटा पोहा निकलेगा। आपके पास अगर स्टार शेप वाली हो, नोज़ल हो ना, तो आप वो लगा सकते हैं। मेरे पास वो मिल नहीं रहा था इसलिए मैंने यही लगा दिया इसके अंदर। और इसको हमने फिर से फिल कर लिया है और इसको हम फिर से हम इसको बंद करेंगे। देखिए तो बस इसी तरीके से मोटा सेब भी बन के तैयार हो जाएगा। देखिए मैं कढ़ाई में डालूंगी, आपको पता चलेगा कितना अच्छा लग रहा है, दिख रहा है ना। देखिए किससे इसी तरीके से आपको भी डालना है। तो देखिए इस तरीके से ये मोटे वाले सेब भी बन के तैयार हो जाएगा। और ये काफ़ी मोटा आपको लग रहा है इसलिए हमें थोड़ी देर तक हमें सेकना है। और जैसे ही कढ़ाई में डलता है ना ये थोड़ा फूल भी जाता है, क्योंकि बेसन हमने बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखा ना, और लेकिन सिकता बहुत अच्छा और बनता बहुत अच्छा, एकदम कड़क बनती है। और लो फ्लेम मीडियम फ्लेम पे ही आप इसको सेकिएगा, क्योंकि ये काफ़ी मोटा है ना, इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा इसको सेकने में। अब इसको भी हम साइड कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें सारा हमने सेब और मोटी पपड़ी और ये मोटा वाला सेब बना लिया है। और देखिए कड़ा परात के अंदर काफ़ी सारा बैटर लगा हुआ है अभी, तो इसके अंदर अब हम पानी डालेंगे। पानी डाल के पहले हम सारा घोल एक सा कर लेंगे इसको, और उसके बाद हम देखिए ये बैटर इस तरीके से हो गया है ना, और अब ये काफ़ी पतला है। तो अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, हमें बूंदियाँ बनानी है, तो उसके लिए हम इसके अंदर बेसन ऐड करेंगे। तो अभी हमने दो टेबल स्पून भर के हमने बेसन ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। बैटर हमें ना बहुत ज़्यादा पतला चाहिए और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा चाहिए, मीडियम बैटर चाहिए, जिससे क्या बूंदियाँ बहुत अच्छी बनेंगी। देखिए इस तरीके से हमें ये बैटर बना लेना है। बैटर अभी थोड़ा सा पतला है, लेकिन मैं इसमें थोड़ा बेसन और ऐड करूँगी, लेकिन मैं अभी इसे एक कटोरी में निकाल लेती हूँ। देखिए इसको एक बाउल में निकाल लेंगे <clears throat> और इसी बाउल के अंदर मैं थोड़ा सा बैटर और ऐड करते हुए इसका बैटर तैयार कर लूँगी। तो देखिए हमने इसको अंदर निकाल लिया। देखिए अभी एक कटोरी काफ़ी खाली है ना, आधी है, तो इसके अंदर हम थोड़ा सा बेसन और ऐड करेंगे। और देखिए सेब भी अब ठंडे हो चुके हैं, उसको भी हमने प्लेट्स में निकाल दिया है। देखिए बैटर में हमने थोड़ा बेसन और डालते हुए दो तीन दो चम्मच और डाल दिया था टेबल स्पून बेसन, तो उसे हमने बैटर अच्छे से तैयार कर लिया। तो मतलब एक कटोरी बैटर हमने बना के तैयार कर लिया। बिल्कुल बैटर ऐसा ही चाहिए, ना बहुत ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा थिक चाहिए, बिल्कुल इस तरीके का बैटर चाहिए। बूंदी का वीडियो मैंने पहले भी मैं डाल चुकी हूँ, आप उसको ज़रूर देखिएगा। मैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, जिससे आपको पता चल जाएगा बूंदियाँ कैसे बनती हैं। तो देखिए इस तरीके से हमसे कलरफुल बूंदियाँ बनानी है, तो हमने रेड और ग्रीन कलर हमने ऐड कर दिया है। अगर आपके पास कलर है तो आप ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और आप बूंदियाँ चाहो तो ना बनाइए, बूंदियाँ मार्केट में मिलती हैं, वही बूंदी आप इस नमकीन में ऐड कर दीजिए। तो देखिए इस तरीके से हम झारे के ऊपर हम बैटर को डालेंगे और ड्रॉप बाय ड्रॉप देखिए बूंदियाँ गिर रही है ना, बिल्कुल ऐसे ही बूंदियाँ बन जाएंगी। बैटर बिल्कुल परफेक्ट बना, बैटर बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, तो बूंदियाँ बनाने में कोई दिक्कत नहीं आती है। तो देखिए इस तरीके से बूंदियाँ बन के तैयार हो जाएंगी।
देखिए बनी है ना बिल्कुल बढ़िया गोल गोल बूंदियाँ। तो आप इस तरीके से बैटर तैयार कर लोगे ना तो बूंदियाँ बिल्कुल परफेक्ट बनेंगी। और बैटर जो है ना बहुत ज़्यादा रनी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए, मीडियम बैटर होना चाहिए। देखिए बूंदियाँ पर बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुई है। अब इसको हम प्लेट के ऊपर निकाल देंगे। तो इसी तरीके से मैं रेड कलर की बूंदियाँ भी बना लूँगी। तो देखिए अब हम फिर से उसी झारी के अंदर रेड कलर की बूंद का बैटर डालेंगे तो रेड कलर की बूंदियाँ बन के तैयार हो जाएंगी। देखिए ड्रॉप बाई ड्रॉप गिर रही है ना बूंदियाँ। और नीचे हमने गैस की फ्लेम को हमने मीडियम ही रखा है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं, एकदम से बूंदियाँ डल नीचे डलेंगी तो जल जाएंगी। तो मीडियम फ्लेम पे ही हम सेकेंगे और हमें बहुत ज़्यादा लो भी नहीं कर देना, एकदम लो कर दोगे तो वो सारी बूंदियाँ चिपक जाएंगी। इसलिए हमें थोड़ा अपने हिसाब से कम ज़्यादा हम गैस को करते रहेंगे। और हर किसी की गैस अपनी अपनी होती है और हर किसी का, जैसे मेरा तो है, है मैं अपने हिसाब से इसको सेट कर लेती हूँ। तो देखिए इसको अब हम बूंदियाँ, रेड कलर की बूंदियाँ भी बन के तैयार हो चुकी हैं, वो भी हम निकाल लेंगे। बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, लेकिन बन जाती हैं इजी। और हम ग्रीन कलर की बूंदियाँ भी बनाएंगे। देखिए झारे से ही हमने इसको रेड कलर, अभी हमने रेड कलर की बूंदियाँ बनाई थी, अब ग्रीन भी बन गई। मतलब तीनों कलर की बूंदियाँ बहुत ही बढ़िया लग रही है, इतनी कलरफुल नमकीन बन के तैयार हो जाएगा ये। देखिए इस तरीके से ये बूंदियाँ भी बन के तैयार हो चुकी है और इसको हम इस प्लेट के अंदर निकाल देंगे। सारे ऑयल को हम अच्छे से निकाल देंगे चलनी में से, तभी हम इस प्लेट में डालेंगे। और देखिए अब फिर से हम इसी चलनी को इसके अंदर रखेंगे ऑयल में और अब हम मूंगफलियाँ भी इसी में फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से फ्राई करने से इजी हो जाता है और निकालना इजी हो जाता है। अगर हम डायरेक्टली कढ़ाई के अंदर मूंगफलियों को डाल देते हैं थोड़ा टाइम लगता है निकालने में, लेकिन ऐसे आप करोगे थोड़ा जल्दी हो जाएगा। देखिए मूंगफलियाँ भी फ्राई हो चुकी है, अब इसको भी हम निकाल लेंगे। अब हम फिर से हम इसी जाली के अंदर ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करेंगे। तो हम थोड़े से हमने काजू लिए हैं, इसको हमने दो दो पीसेस में कट कर दिया है और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हल्का सा जैसे कलर चेंज होगा तुरंत ही हम इसके अंदर नारियल ऐड कर देंगे। और नारियल को भी हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो ऐसे इस तरीके से हम दोनों चीज़ों को हमने फ्राई कर लिया। अब ये भी हम निकाल लेंगे प्लेट के ऊपर। तो सारी चीज़ों को इसी तरीके से बना कर लेना है फ्राई। और अब हम फिर से हम करेंगे किशमिश भी हम फ्राई कर लेंगे। किशमिश तो वैसे ही बहुत जल्दी हो जाती है, जैसे जैसे गोल गोल मोटी मोटी दिखने लग जाती है उसे पता चल जाता है किशमिश बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तुरंत ही हम इसमें से निकाल लेंगे। और अब हम फिर से हम उसी कढ़ाई के ऊपर एक जाली रखेंगे, बड़ी साइज़ की मैंने जाली ली है। और ये है मक्की का पोहा। मक्की का पोहा बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है। देखिए डाला ना तुरंत फ्राई हो गया। इस समय गैस की फ्लेम को हमें हाई रखना है, ये पोहा हाई फ्लेम पे ही बहुत अच्छा सिकता है। तो देखिए इसमें से हम तुरंत ही हम इसको निकालते जाएंगे टिश्यू पेपर के ऊपर, जैसे इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए सारा।
देखिए हमने बस थोड़ी सी हमने बनाई है ये पेपर कॉर्न पोहा। और अब हम कड़ी पत्ता डाल देंगे। कड़ी पत्ते को भी फ्राई कर लेंगे क्योंकि इसका फ्लेवर इस नमकीन में बहुत अच्छा लगता है। मेरे पास थोड़ा सा ही था तो मैंने वही फ्राई कर लिया है। और अब हम एक बड़ी कढ़ाई लेंगे और इसके अंदर हम वन टेबल स्पून बस ऑयल ऐड करेंगे। बस हमने वन टेबल स्पून ही ऑयल ऐड करना है और इसके अंदर हम राई है, जीरा है, सौंफ है और खड़ा धनिया, इन सभी मसालों को हम इसके अंदर डाल देंगे। बिल्कुल हमें खड़े मसाले लगे हैं, जो चीज़ आपके पास नहीं है आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसके अंदर हींग ऐड करेंगे। हींग से इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और नमकीन बहुत स्वादिष्ट बनेगा। और कलर के लिए अब हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे और थोड़े से हम मसाले ऐड करेंगे, नमक, जीरा, काला नमक, काली मिर्ची और रेड चिली पाउडर। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं या आप चाहो तो सिंपली चाट मसाला आप ऐड कर दीजिए। और ये देखिए पेपर पोहा लेंगे हम। पेपर पोहा मैंने पहले से ही साफ़ करके रखा हुआ है, वही पोहा हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है। और हम इसको मीडियम फ्लेम पर अलट पलट करते हुए बहुत अच्छे से इसको सेक लेंगे। जैसे ये सिकने लग जाएगा, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और देखिए बहुत ही क्रिस्पी दिखने लग जाएगा। आप हाथ से हाथ से क्रश करके देखिए बहुत ईजीली टूटेगा, मतलब ये अच्छे से सिक चुका है और क्रंचपन आ जाएगा इसके अंदर। तो इस तरीके से क्या है कि ऑयल पे जो हम तलने वाला पोहा लेते हैं ना, उसमें ऑयल ज़्यादा आ जाता है, इसलिए हमने ये पेपर पोहे का यूज़ किया है इसमें। तो देखिए ये पोहा सिक के तैयार हो चुका है। गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे। और अब हम एक परात लेंगे।
ये थोड़ी सी हम इसके अंदर ये डालेंगे।
परात के अंदर हम सारे नमकीन को एक साथ बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे।
एक बंच हम इसके अंदर ये इन सबको
तो देखिए हमने ये पपड़ी ली है, इसको अच्छे से क्रश कर लेंगे।
आवाज़ आप सुनिए।
और देखिए हाथ, इसको आवाज़ से ही आपको पता चल रहा है इसमें कितना क्रंची है और कितने क्रिस्पी है ये नमकीन सारा।
तो हम इसके अंदर सेब डालेंगे।
तो देखिए अब हम सेब लेंगे। सेब को भी हम बिल्कुल बारीक क्रश कर लेंगे क्योंकि इतना बड़ा बड़ा सारा तो इसमें मिक्स नहीं हो पाएगा। जितना हम इसको क्रश कर लेंगे उससे ईजी रहेगी सारी चीज़ें मिक्स करने में। बहुत ही क्रंची नमकीन बनके तैयार हुआ है, आपको इसकी आवाज़ से ही पता चल रहा है। तो देखिए अब हम इसमें सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। देखिए कितनी कलरफुल प्लेट है ना। तो बस अब हम सभी चीज़ों को हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और अब हम कॉर्न पोहा भी इसमें ऐड कर देंगे। और देखिए इसमें जो ऑयल था ना वो सारा हम टिश्यू पेपर ने सोक कर लिया है। और अब हम देखिए कढ़ाई को भी, कढ़ाई वाला नमकीन है वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे पेपर पोहे को, क्योंकि अभी कढ़ाई काफ़ी गर्म है इसलिए ध्यान रखिए अच्छे से कीजिएगा। और इसको हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने बहुत ज़्यादा मसाले हमने इसमें यूज़ नहीं किए हैं। आप मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि मेरे यहाँ मसाला बहुत ज़्यादा नमकीन में नहीं लेते हैं, इसलिए मैंने थोड़ा कम ही डाला है। तो देखिए बिल्कुल बाज़ार जैसा नमकीन बनके तैयार हो चुका है। आप भी अपने घर पे इस तरीके से बनाइए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और थोड़ा टाइम लगता है बनाने में, लेकिन नमकीन बहुत बढ़िया बनेगा आपका। आप इसको काफ़ी दिनों तक आप इसको आराम से स्टोर करके एंजॉय कर सकते हैं। तो मैंने तो अपने घर पे दिवाली पे पहले से ही ये बना लिया है, आप भी इसी तरीके से बनाइए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी।
तो देखिए कितना बढ़िया नमकीन बना है ना, बहुत ही क्रंची है।
इतना बढ़िया Namkeen
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे मेरे आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
बहुत बढ़िया Namkeen.
देखिए मैंने आज एक ही दिन में इतनी सारी चीज़ें बनाई हैं। मैं इसका आगे इसका वीडियो मैं नेक्स्ट डे डालूँगी, जैसे ही एडिट हो जाएगा उसके बाद। तो देखिए अब मैंने इसको डिब्बों में ट्रांसफ़र कर दिया है। तो देखिए कितना पहले बहुत सारा लग रहा था, हमने इसको अच्छे से क्रश कर लिया। तो देखिए छोटे छोटे डिब्बों में ये आ गया है। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आपको जब बनाते हैं तभी लगता है, जब क्रश कर लेते हैं सारी चीज़ें तो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में ये होता नहीं है। तो आप इस तरीके से आप बनाइए, आपको ये रेसिपीज़ बहुत पसंद आएगी। आप अच्छे से इंजॉय कीजिए, आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगेगा और आप इस वीडियो को अपनी फैमिली फैमिली फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करना। ओके बाय, thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।